हाय फ्रेंड्स, आज का recipe है chicken tangdi masala. तो पहले एक बाउल में थोड़ा सा दही लेंगे, अब थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा जीरा पाउडर, थोड़ा सा काली मिर्च, थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा नमक और chicken masala और थोड़ा सा अदरक और लहसुन का पेस्ट। अब इन मसाले को अच्छी तरह मिलाएंगे और इसमें दो तीन कच्ची हरी मिर्च और थोड़ा सा नींबू का रस और इन और इनको भी अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब इसमें चिकन डाल देंगे। चिकन को भी अच्छी तरह मसाला मसाला के साथ मिला लेंगे। अब चिकन को एक घंटे के लिए हम मैरिनेट होने देंगे। अब एक कढ़ाई लेके उसमें थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल देंगे। तेल गरम होने के बाद हम चिकन को फ्राई करेंगे। चिकन को दोनों तरफ से अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। चिकन अभी फ्राई हो चुका है। अब तेल में दो इलायच और दालचीनी और प्याज का पेस्ट और थोड़ा सा टोमेटो का पेस्ट, अब इनको अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब इसमें बचा हुआ जो मसाला है वो डाल देंगे, थोड़ा सा चीनी।
अब इनमें थोड़ा सा पानी देंगे। अब और थोड़ा सा पानी देंगे। अब हम इसमें भजा हुआ चिकन डाल देंगे। अब आखिर में थोड़ा सा कसूरी मेथी देंगे। अब हमारा chicken tangdi masala पूरी तरह से तैयार है।